Welcome you all in my online channel and today we are going to study very important process in the plant. Plant में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट प्रोसेस होता है that we are going to study. हम लोग पढ़ने वाले हैं और आपको बहुत ही अच्छा लगेगा इस चैप्टर में पढ़ने के बाद, क्योंकि बहुत कुछ आप इसमें सीखने वाले हैं। So let's start this chapter. तो आप यहाँ पे देखते हैं reproduction. सबसे पहले वर्ड क्या है? Reproduction. प्रोडक्शन के साथ क्या जुड़ा हुआ है? री जुड़ा हुआ है। मीन्स क्या हो रहा है? फिर से प्रोडक्शन हो रहा है। तो फिर से किसका प्रोडक्शन हो रहा है यहाँ पे? नए प्लांट का। नए प्लांट को क्या कहेंगे? न्यू इंडिविजुअल का हो रहा है। किससे? उनके पेरेंट्स से। तो ये जो डेफिनेशन आएगा, ये डेफिनेशन क्या आएगा? ये डेफिनेशन आएगा production of new individual from their parent is called reproduction. What is reproduction? Production of new individual from their parent is called reproduction. So अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि reproduction क्या होता है। अब आगे बढ़ते हैं। अब according to mode of reproduction, according to mode of reproduction plant के दो तरह के पार्ट होते हैं। प्लांट के कितने तरह के पार्ट होते हैं? दो तरह के पार्ट होते हैं। एक होता है vegetative part और दूसरा होता है reproductive part. तो reproductive part जो है, अब ये बहुत बड़ा नाम हो गया, तो दो ही है बस। आप अगर एक लर्न कर लेते हैं तो दूसरा अपने आप लर्न हो जाता है। तो ये तो प्लांट ही के तो पार्ट है, किसको वेजिटेटिव कहेंगे, किसको रिप्रोडक्टिव कहेंगे, तो ये तो क्वेश्चन आ रहा है। तो आप याद कीजिए, मैं याद दिला रही हूँ, क्लास सिक्स में मैंने बताया था फ्लावर के डिफरेंट पार्ट के बारे में, और फ्लावर में जो था स्टेमन के बारे में मैंने बताया था कि इसमें मेल लगा हुआ है। इससे आप याद रखिए कि ये जो है मेल reproductive part है, और पिस्टिल जो है, अगर स्टेमन मेल reproductive part है तो पिस्टिल क्या है, ये है आपका फीमेल reproductive part. तो ये दोनों किसमें आए थे? फ्लावर में आए थे। तो फ्लावर क्या है? मेन रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है, मेन reproductive part है। तो जब फ्लावर मेन reproductive part है तो उसको छोड़ के जो भी पार्ट होंगे वो कहलाएंगे vegetative part. वो क्या कहलाएंगे? vegetative part कहलाएंगे। तो आपको बहुत कम टाइम में ये बात समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं, अब आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट में जाएंगे तो पढ़ेंगे कि कितने तरह के reproduction होते हैं, कितने तरह के होंगे। तो एक जो होगा, जो आपने गौर से देखा होगा अपने चारों ओर, कुछ पौधा को हम लोग सीड से लगाते हैं। कुछ कुछ पौधा किससे उगता है? सीड से लगा दिए। जैसे मैंगो मैंने खाया, आपके घर में मैंगो आया और आपने क्या किया, उसका जो है पल्प खा लिया मैंगो और उसका गुठली को अपने गार्डन में लगा लिया। कुछ दिन बाद गार्डन में बड़ा सा जो है बहुत दिन बाद गार्डन में बड़ा सा मैंगो ट्री आ जाएगा। फिर आप उस मैंगो ट्री में जो बहुत अच्छे अच्छे टेस्टी से टेस्टी मैंगो लगेंगे, फिर आप खाओगे, फिर क्या करोगे, फिर उसकी खा लोगे, उसका सीड बचेगा, फिर उसको लगा दोगे। तो ये जो reproduction हो रहा है ये किससे हो रहा है? सीड से हो रहा है। तो इस सीड वाले reproduction को क्या कहेंगे हम लोग? तो इस सीड वाले reproduction को कहेंगे sexual reproduction. सीड से याद रखना है, S for seed, S for sexual. So seed वाले reproduction को क्या कहेंगे हम लोग? sexual reproduction. और जो सीड से नहीं होता है, अदर पार्ट से होता है, they are called asexual reproduction. तो अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे, अब बात आपको समझ में आ गई होगी। तो एसेक्सुअल reproduction जो होता है, जैसे आपको अपने फ्रेंड के गार्डन का गुलाब पसंद आ गया, आपने क्या किया, उस गुलाब को बोला कि गुलाब जो है अपने फ्रेंड को बोला, वो नहीं दिया, तो आप गए चोरी से रात में और उसके गुलाब का जो था एक स्टेम था उसका कटिंग करके ले आए और फिर वो अपने गार्डन में लगा लिया। तो कुछ दिन बाद ग्रो करेगा तो पहले तो पता नहीं चलेगा फ्रेंड को, लेकिन बाद में पता चलेगा तो समझ जाएगा कि आपने उसके गार्डन से चोरी किया है। तो ये जो reproduction होगा, ये जो फ्लावर बनेंगे, ये जो गुलाब का फूल जो है बड़ा होगा और ये बड़ा सा पौधा बनेगा, तो इसमें भी तो प्लांट आया, इसमें भी तो जब, और ये किससे आया, ये सीड से तो नहीं आया, तो that is called asexual reproduction. तो आपको बात में समझ में आ गई होगी कि sexual reproduction हो गया सीड से और एसेक्सुअल हो गया बिना सीड का। ए मीन्स अपोजिट हो जाएगा, सेक्सुअल का अपोजिट जब ये ए लग गया तो ये जो है अपोजिट हो जाएगा, एसेक्सुअल reproduction. अब हम लोग कुछ आगे बढ़ेंगे और इसी reproduction के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पहले पढ़ेंगे एसेक्सुअल और उसके बाद sexual. Are you ready? Now we are going to start asexual reproduction. ये बहुत ही इजी होने वाला है। ये एसेक्सुअल reproduction किसको कहेंगे? तो एसेक्सुअल reproduction जो होगा वो ऐसे reproduction है जो बिना सीड का होगा। जैसे कभी ये रूट से हो जाएगा, कभी जो है ये स्टेम से हो जाएगा, कभी ये ज, ज, कभी ये क्या किससे हो जाएगा, स्टेम से, रूट से, कभी ये लीव्स से भी आ जाएगा। तो आप इस तरह के reproduction को क्या कहेंगे हम लोग? इस तरह के reproduction को हम हम लोग कहेंगे ए सेक्सुअल reproduction. तो ए सेक्सुअल reproduction एक ही तरह का नहीं होगा, बहुत सारे टाइप का होगा। तो हम बारी बारी से सारे टाइप को अलग-अलग करके पढ़ेंगे। तो अब क्या होगा कि अ, कोई भी पार्ट आपने अ, सबसे पहले मैंने बताया कि दो तरह के पार्ट है, एक होता है reproductive part, दूसरा होता है vegetative part. तो reproductive पार्ट्स तो reproduction वाले पार्ट में चला गया, एक्चुअली वहीं से reproduction होता है। बट जो पार्ट जो होंगे vegetative part होंगे, उससे जब नया प्लांट आएगा, जैसे आपको मैंने एग्जांपल दिया था कि वो जो अपने फ्रेंड से ले आए थे, फ्रेंड के घर से चोरी करके जो आपने गुलाब लगाया था, तो कैसे लगाया था आपने? स्टेम को काट लिया। तो ये जो स्टेम जो कटिंग करके आपने अपने गार्डन में गुलाब लगाया और उसको कुछ दिन तो पता नहीं चला, फिर बाद में पता चल गया, क्योंकि जब उसमें फूल खिलेंगे तो सेम तरह के फूल होंगे, तो समझ जाएगा कि ये तो मेरा यूनिक गुलाब था और ये यूनिक गुलाब इसके यहाँ कैसे आ गया। तो यहाँ कैसे आ गया, यहाँ तो बड़ा पौधा होगा, पौधा पहले था, फिर बड़ा सा जो है बनेगा, बड़ा सा उसमें ग्रोथ होगा, फिर उसमें। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे ए sexual reproduction, जिसमें हम, हमने देखा कि ये जो छोटा सा पेड़ जो डेवलप हुआ रोज़ का, वो सीड से नहीं डेवलप हुआ है, वो किससे डेवलप हुआ है? वो जो है जो एग्जिस्टिंग पेड़ है, जो, जो जिसको हम लोग कहेंगे पेरेंट्स, ओके, जो पहले से है उससे आया है, ना कि सीड से। तो ऐसे reproduction हो गया ए sexual reproduction. तो इसमें जो है चार टाइप हम लोग पढ़ने वाले हैं, वेजिटेटिव पढ़ने वाले हैं, बडिंग पढ़ने वाले हैं, उसके बाद फ्रेगमेंटेशन पढ़ने वाले हैं और स्पोर फॉर्मेशन। तो चार, ये चार टाइप हमें पढ़ने हैं और हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे। अभी जो है इतना जो है काफ़ी है, फिर हम लोग नेक्स्ट पार्ट में इसको पढ़ने वाले हैं। So thank you and please watch other part also.